साथियों, हर देश अपनी सिख्षा व्यवस्था को अपनी नेशनल वैल्यूस के साथ जोड़ते हुए, अपने नेशनल गोल्स के अनुसार रिफार्म्स करते हुए, आगे बढ़ता है। मक्सद ये होता है कि देश का एजुकेशन सिस्टिम, अपनी वर्तमान और आने वाली पीडियों को फ्यूचर रेडी रखे, फ्यूचर रेडी करें। भारत की नेशनल एजुकेशन पालिसी, राष्टिय शिक्षानीती का आधार भी यही सोच है। राष्टिय शिक्षानीती 21 सदी के भारत की नए भारत की फाउंडेशन तयार करने वाली है। 21 सदी के भारत को हमारी युवाओं और हमारी युवाओं को जिस तरह की एजुकेशन की जरुरत है, जैसी स्किल्स चाहिए, राष्टिय शिक्षानीती पर इन बातों पर विशेश फोकस है। भारत को ताकतवर बनाने के लिए, विकास की नई उचाईद पर पहुँचाने के लिए, भारत के नागरिकों को और ससक्त करने के लिए, उन्हें जादा से जादा आउसरों के उपयुक्त मनाने के लिए इस एजुकेशन पालिसी में खास जोड दिया गया है जब भारत का स्टूडन्ट चाहे वो नर्सरी में हो या फिर कॉलेज में साइन्टिफिक तरीके से पढ़ेगा तेजी से बदलते हुए समाएं और तेजी से बदलती जरुरतों के हिसाब से पढ़ेगा तो वो नेशन बिल्डिंग में कंस्ट्रक्टिव भूमी का निभा पाएगा साथियों बीते अनेक वर्षों से हमारे एजुकेशन सिस्टिम में बड़े बडलाव नहीं हुए थे परणाम यह हुआ कि हमारे समाज में क्यूरोसिटी और इमेजिनेशन की वैल्यूस को प्रमोट करने के बजाए बेड़ चाल को ही प्रोथान मिलने लगा था कभी डॉक्टर बनने के लिए होड लगी कभी इंजिनियर बनाने के होड लगी कभी वकील बनाने के होड लगी इंट्रेस्ट, एबिलिटी और डिमांड की मैपिंग कि ये बिना खोड लगाने की प्रभुत्ती से एजुकेशन को बहार निकालना जरूरी था हमारे स्टूडन्स में, हमारे युवाओं में, क्रिटिकल थिंकिंग और इनोवेटिव थिंकिंग विख्षित कैसे हो सकती है जब तक हमारी सिक्षा में पैशन ना हो, फिलोसोफी औप एजुकेशन ना हो, परपज अप एजुकेशन ना हो